Paris Olympic में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने उम्मीदें बरकरार रखी हैं। टीम ने अर्जेंटीना के साथ मुकाबला एक एक की बराबरी पर खत्म किया। दरअसल भारतीय टीम ने बिल्कुल आखिरी वक्त में मैच का रुख बदल दिया। टीम इंडिया तकरीबन अट्ठावन मिनट तक एक शून्य से पीछे चल रही थी, लेकिन इसके बाद आखिरी मिनटों में भारतीय खिलाड़ियों ने गजब का जज्बा दिखाया। भारतीय टीम के लिए हरमनप्रीत सिंह ने आखिरी मिनट में गोल दागकर सुनिश्चित दिख रही टीम इंडिया की हार को टाल दिया। सबसे पहले अर्जेंटीना ने दूसरे क्वार्टर में गोल दागा और मुकाबले में एक शून्य से आगे हो गई। इसके बाद काफी देर तक भारतीय खिलाड़ी गोल करने के लिए जूझते रहे, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। इस दौरान भारतीय खिलाड़ियों को गोल करने के मौके तो मिले, लेकिन वो मौके गोल में कन्वर्ट नहीं हो पाए। आखिरी समय में मिले पेनल्टी कॉर्नर पर कप्तान हरमनप्रीत सिंह ने गोल दागकर टीम को बराबरी दिला दी। हरमनप्रीत के इस गोल ने भारत की हार को टाल दिया। अब भारतीय टीम के सामने आयरलैंड की चुनौती होगी। बता दें कि इससे पहले भारतीय टीम ने दो एक से न्यूजीलैंड को हराया था। वहीं अब भारत अर्जेंटीना मैच बराबरी पर छूटा, यानी अभी तक भारत कोई भी मैच हारा नहीं है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि भारतीय टीम आयरलैंड के खिलाफ कैसा प्रदर्शन करती है। आपको भारतीय पुरुष हॉकी टीम से कितनी उम्मीदें हैं, कमेंट बॉक्स में बताएं।